हलो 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 डियर स्टुडेंट्स आज के इस सेस्टन में हम सोसर ग्रूप के बारे में डिस्केसन करेंगे यह जो सोसर ग्रूप है दोस्तों आर्कियान टाइम पर फोर्मेशन हुआ था बेसिकली इसका जो डिस्टिबूशन है आपको नागपूर एंड शिंद्वारा एरिया पर बहुत अच्छे से देखने को मिलेगा साउसर ग्रूप एंड साकोली ग्रूप जेनरली टुगेदर फोर्मिन याली एंड मिडिल अर्कियान ओके यह जो सोसर ग्रूप में जो भी आ मिलता है और उसके अलाबा भी यहां पर मार्वल गोंडाइट क्वार्जाइट एंड गार्नेटी फेरस रोक आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा ओके तो सोसर ग्रूप का सब्डिविजन है मैं यहां पर आपको डिस्कसन करूंगा दोस्तों सोसर ग्रूप में जो सब इसके उपर में दोस्तों सिता ओंगी फॉर्मेशन है यह जो सिता साहुंगी फॉर्मेशन है फेरस्पाथिक एंड क्वार्चाय डेवलोप हुआ है दोस्तों इसके अपर में काडवी कहरा फॉर्मेशन में मिल जाएगा ग्रॉणुलिटिग रोग विद सम बायोटाइट एंड मागनेटाइट कॉंपोजिशन उसके उपर दोस्तो उट्टे कार्टा फोर्मेशन यहां पर बैंडेड काल्क ग्रानुलाइट देखने को मिलेगा उसके उपर महें दोस्तो लोहांगी फोर्मेशन डोलोमाइट मार्बल एंड मांगानीज और और आपको देखने को मिलेगा इसके उपर दोस्तो चोर्वावली फोर्मेशन चोर्वावली फोर्मेशन में भी क्वार्जाइट एंड माइका सिस्ट देखने को मिलेगा उसके उपर चोर्वावली के उपर दोस्तो जुनाइवानी फोर्मेशन यहां पर आपको सिस्ट और ग्रानुलाइट देखने को मिलेगा बिचुवा फर्मेशन विचुवा में दोस्तों आपको डॉलोमाइट मार्वल उरॉबर के इसके उपर दोस्तों सितापूर फर्मेशन यहां पर आपको हन começar सिस्ट देखने को मिलेगा suggestapping बनार्बेेटेANS group which is important for Mansar formation and in Mansar formation you will get India's highest manganese ore deposit okay तो एही था दोस्तो थेंक यू अल आफ यू गाइज